नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पश्चिम बंगाल में उत्तर 24 परगना जिले के बनगांव से भाजपा सांसद और केंद्रीय बंदरगाह जहाजरानी और जलमार्ग राज्य मंत्री शांतनु ठाकुर ने कहा कि मैं गारंटी दे सकता हूं कि वर्तमान राज्य सरकार पाँच छह महीने से अधिक नहीं चलेगी। वे यहां पार्टी के एक प्रोग्राम में बोल रहे थे। उन्होंने आगे कहा कि अगर tmc ने हाल ही में हुए पंचायत चुनाव में बड़े पैमाने पर धांधली नहीं की होती तो बीजेपी को हजारों सीटें और मिलती। ठाकुर के इस दावे के कुछ घंटों बाद बंगाल भाजपा के अध्यक्ष और बालूरघाट से सांसद सुकांत मजूमदार ने भी कहा कि ममता सरकार पाँच छह महीने के भीतर किसी भी समय गिर सकती है। उन्होंने इसके साथ ही पंचायत चुनाव में हुई व्यापक हिंसा के मद्देनजर राज्य में संविधान के आर्टिकल 355 लगाने की फिर मांग दोहराई। उन्होंने कहा कि बंगाल की जो मौजूदा परिस्थिति है उसमें केंद्र सरकार के दखल की जरूरत है। मजूमदार ने कहा कि राज्य सरकार कैसे काम करती है, ये निर्वाचित विधायकों के समर्थन के कारण है। ये संभव है कि कभी भी विधायकों का एक समूह अपना समर्थन वापस ले ले, जिसके बाद सरकार गिर सकती है। मजूमदार ने बताया, मान लीजिए कि कोई जन आंदोलन है और दबाव के कारण विधायकों का एक समूह इस्तीफा दे देता है, यह एक और संभावना है। उन्होंने ये भी कहा कि राजनीति में कोई भी संभावना कभी भी सामने आ सकती है। दूसरी तरफ भाजपा नेताओं के दावे पर तृणमूल कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता कुणाल घोष ने कहा कि पहले विधानसभा में विपक्ष के नेता सुवेंदु अधिकारी ने भी इसी तरह के कई अनुमान लगाए थे। अब वे समय बताकर भविष्यवाणी कर रहे हैं। उन्हें ऐसी भविष्यवाणियां करने दीजिए, उनके सपने कभी पूरे नहीं होंगे। भाजपा का बंगाल में कोई जनाधार नहीं है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।